हेलो एवरीवन, कैसे हो आप? आज हम कक्षा पाँच पर्यावरण अध्ययन की worksheet हल करेंगे, जिसका टॉपिक है पानी के प्रयोग, भाग दो। तो चलिए worksheet हल करते हैं। प्रश्न एक, रिक्त स्थान भरिए। क, जल का उपयोग डैश और डैश आदि में करते हैं। तो यहाँ हम पहले लिखेंगे पीने और बाद में और खाना बनाने। जल का उपयोग पीने और खाना बनाने आदि में करते हैं। ख, हमें डैश पानी पीना चाहिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे साफ। ग, नदियों में डैश डालने से नदियाँ प्रदूषित होती हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कूड़ा करकट। नदियों में कूड़ा करकट डालने से नदियाँ प्रदूषित होती हैं। घ, पत्थर पानी में डैश है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे डूबता। पत्थर पानी में डूबता है। अण, नमक पानी में डैश है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे घुलनशील। नमक पानी में घुलनशील है। च, डेंगू मच्छर डैश पानी में पैदा होता है। तो यहाँ पर हम साफ लिखेंगे, डेंगू मच्छर साफ पानी में पैदा होता है। प्रश्न दो, सही विकल्प चुनिए। यहाँ पर प्रश्न दिया हुआ है और उसके चार विकल्प हैं। हमें सही विकल्प को चुनना है और उस पर सही का निशान लगाना है। पहला, क, इनमें से क्या पानी में घुल जाता है? तो यहाँ पर सही जवाब है चीनी। तो हम चीनी पर सही का निशान लगाएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। ख, इनमें से कौन सी चीज़ पानी पर तैरती है? तो यहाँ पर हम सही का निशान लगाएंगे पत्ता। पत्ता पानी पर तैरता है। ग, तेल पानी डैश। तो यहाँ पर हम लिखेंगे पर तैरता रहेगा। तेल पानी पर तैरता रहेगा। तो पहले पर हम सही का निशान लगाएंगे। घ, इनमें से कौन सी चीज़ पानी में अघुलनशील है? तो यहाँ पर हम लिखेंगे रेत। रेत पानी में अघुलनशील है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न तीन, निम्न कथनों में से सही या गलत का चयन कीजिए। क, पानी को उबालने पर भाप बनती है, यह सही है। ख, कारखानों से निकलने वाले रसायन से जल प्रदूषण होता है, यह भी सही है। ग, चाय बनाने के लिए पानी की आवश्यकता नहीं होती है, तो यह गलत है, पानी की आवश्यकता होती है। घ, धूप में पानी वाष्प बनकर उड़ जाता है, तो यह सही कथन है।
अड़, लोहे की कील पानी में नहीं डूबती है। यह गलत कथन है। लोहे की कील पानी में डूब जाती है। च, चीनी पानी में घुलनशील है। तो यह सही कथन है। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न दो, पानी की दो विशेषताएँ लिखिए। तो यहाँ पर हमें पानी की दो विशेषताएँ लिखनी है। चलिए पहली विशेषता लिखते हैं, पानी का कोई रंग नहीं होता, पानी रंगहीन होता है। पानी में जो रंग मिलाएँगे पानी उसी रंग का हो जाता है। दूसरा, पानी की तीन अवस्थाएँ ठोस, द्रव और गैस होती हैं। चलिए अगला प्रश्न करते हैं। प्रश्न पाँच, निम्न दी गई दो स्थितियों में से किस स्थिति में कपड़े जल्दी सूखेंगे और क्यों? तो यहाँ पर हम लिखेंगे, पहली स्थिति में कपड़े जल्दी सूखेंगे क्योंकि धूप में पानी वाष्प बनकर उड़ जाता है और कपड़े जल्दी सूख जाते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रश्न छः, नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए, इनमें क्या अंतर है, इस अंतर के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो चित्र देखने के बाद हम लिखेंगे, पहले चित्र में पानी साफ है जबकि दूसरे चित्र में पानी बहुत गंदा है। इस अंतर के निम्नलिखित कारण हो सकते हैं। पहला, घरेलू कूड़ा कचरा जल में बहाना या फेंक देना। दूसरा, सीवरों तथा नालों के जल का नदियों तथा नहरों आदि में मिलना। तीसरा, कारखानों के अवशिष्ट पदार्थों को नदियों, नहरों, तालाबों आदि में बहाना। चौथा, नदियों, नहरों में नहाना, कपड़े धोना, बर्तन धोना, मवेशियों को नहलाना आदि। पांचवा, खेतों में उर्वरक का प्रयोग। चलिए आगे बढ़ते हैं। परियोजना कार्य। प्रश्न सात, एक कांच के गिलास में आधे से ज़्यादा जल भरिए। एक साबुत नींबू पानी से भरे गिलास में डालिए। गिलास में नींबू की स्थिति को ध्यान से देखें। गिलास में पानी का स्तर और नींबू की स्थिति का चित्र नीचे बने चित्र एक में दर्शाएँ। अब नींबू गिलास से बाहर निकालकर पानी में एक छोटा चम्मच नमक घोल दीजिए। नींबू दोबारा नमक मिले पानी के गिलास में डालिए। ध्यान से देखें कि अब नींबू की स्थिति में क्या कोई फ़र्क आया। गिलास में पानी के स्तर और नींबू की स्थिति का चित्र नीचे दिए गए चित्र दो में दर्शाएँ। नींबू की स्थिति में आए बदलाव का क्या कारण हो सकता है? तो बच्चों, यह प्रयोग आप घर पर स्वयं करेंगे और इस प्रयोग के दौरान आपको जो बदलाव देखने को मिलेंगे वह आप यहाँ पर लिखेंगे। नींबू की स्थिति में आए बदलावों को हम इस प्रकार लिख सकते हैं। चित्र एक में लिखेंगे, साबुत नींबू पानी में डालने से पानी का स्तर बढ़ जाएगा और नींबू पानी में डूब जाएगा। यह पानी का घनत्व नींबू के घनत्व से कम होने के कारण हुआ। अब दूसरे चित्र में हुए बदलाव के बारे में लिखेंगे। नमक घोलने से पानी का घनत्व बढ़ जाएगा और नींबू पानी में तैरने लगेगा। पानी के स्तर में कोई बदलाव नहीं होगा। यह पानी का घनत्व नींबू के घनत्व से अधिक होने के कारण हुआ। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.